हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके पशु में Prolaps की शिकायत है, आपका पशु फूल पाछा या शरीर दिखाने लग गई है, तो आप किस मेडिसिन को उपयोग में ले सकते हैं। Prolaps में पशुओं के शरीर के अंदर वेदन बढ़ जाता है और यह इंजेक्शन वेदन को कम करता है, जिससे Prolaps की शिकायत से पशु को निपटने में काफ़ी मदद मिलता है। अगर आपके पशु में डायरिया या दस्त से प्रभावित है आपका पशु, तो भी आप इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं। डायरिया में होने वाली Colic pen में यह इंजेक्शन काफ़ी बढ़िया रिजल्ट देता है। अगर आपके पशु में अफारा के कारण Colic pen हुआ हो या मरोड़ की समस्या हो, तो भी आप अपने पशु में इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं। कभी-कभी पशुओं में दाना मिश्रण के खिलाने के कारण भी पशुओं के पेट में मरोड़ या ऐंठन या Colic pen देखने को मिलता है, या गैस के बनने के कारण भी Colic pen हो जाता है, तो आप ज़रूर से इस दवाई को उपयोग में लें, बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। डेक्स्टोसिया के केस में भी बच्चा निकालते समय पशु को काफ़ी दर्द होता है। बच्चा निकालने से पहले इस इंजेक्शन को उपयोग में लिया जा सकता है। रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा, जेर अटकने के केस में जेर निकालते समय पशुओं को काफ़ी दर्द होता है, इसीलिए जेर निकालने से पहले या निकालने के बाद आप इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं। पशुओं को कुछ इंजेक्शन लगाने के बाद इरिटेशन करता है, जैसे ऑक्सी और बर्न, बर्निल इंजेक्शन जब हम लगाते हैं तो पशुओं को इरिटेशन होता है, तो आप इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं जो इरिटेशन के प्रभाव को कम करें। जी हाँ फ्रेंड्स, यह इंजेक्शन प्रोनेक है। Pronac Injection और बॉलस दोनों आता है। आप अपने सुविधा अनुसार इंजेक्शन या बॉलस को उपयोग में ले सकते हैं। प्रोनेक Antispasmodic और Analgesic दवा है। रूमेन में किसी भी प्रकार के दिक्कत के कारण कॉलिक हुआ हो या मेटाबॉलिक डिजीज के कारण कॉलिक हुआ हो तो भी आप इस इंजेक्शन को उपयोग में ले सकते हैं, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट है। प्रोनेक का किसी अन्य प्रकार के दर्द और सूजन में भी काफ़ी बढ़िया रिजल्ट है। अगर आपका पशु कहीं गिर गया है, चोट लग गया है या सूजन है, तो भी आप Pronac Injection को उपयोग में ले सकते हैं। प्रोनेक में Piroxicam, Pitofenon HCl, Fenpiverinium bromide डाला गया है। Pronac Injection का डोज बड़े पशुओं में अगर पशु 400 से 500 किलो का है तो 20 से 25 एम एल इंजेक्शन लगाना है, I am रूप से देना है। अगर पशु का वजन 300 से 400 केजी है तो 15 से 20 एम एल इंजेक्शन को उपयोग में लेना है। छोटे पशुओं में 2 से 5 एम एल इंजेक्शन को उपयोग में लेना है। अगर आप बॉलस को उपयोग में ले रहे हैं तो बड़े पशु में एक बॉलस सुबह, एक बॉलस शाम और छोटे पशु में आधा बॉलस सुबह और शाम देना है।